सुप्रभात सभी साथियों को MANOJ ACADEMY में आप सभी का स्वागत है। और आप सभी के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन चल रहे हैं जो साथी TGT PGT की तैयारी के लिए लग रहे हैं, तो उनके कुछ डाउट हैं। उनको लगता है कि सर मेरे पास सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या रहेगा, क्या मैं हिंदी में फॉर्म डाल सकती हूँ, डाल सकता हूँ, क्या मैं आर्ट में फॉर्म डाल सकता हूँ, यानी कि उनको जो है ना सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं पता। तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को TGT PGT के बारे में full A to Z information देने वाला हूं। इस वीडियो को बाकी मित्रों के साथ भी शेयर करें। अब देखिए, सबसे पहले हम लोग जानेंगे TGT के लिए महत्वपूर्ण विषय हेतु एलिजिबिलिटी। तो अगर आप लोग हिंदी के लिए हिंदी से TGT करना चाहते हैं, है ना, जो TGT की वैकेंसी आई है वो आप लोग हिंदी में फॉर्म डालना चाहते हैं, तो ग्रेजुएशन में, ग्रेजुएशन में हिंदी विषय के साथ संस्कृत विषय होना आवश्यक है, ठीक है। और जब आप लोग देखेंगे यहाँ पर, जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को लीक की थी, मतलब शेयर की थी, जो आपकी बुलेटिन आई थी, तो उसमें ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के साथ दोस्तों क्या होना चाहिए था, ट्वेल्थ में संस्कृत का होना अनिवार्य है, ठीक है। तो ये भी आपका आवश्यक रहेगा। और गणित की अगर मैं बात करूंगा, गणित में बीएससी या बीए में आपका, आपके पास जो है वो गणित होना चाहिए। गृह विज्ञान की अगर हम लोग बात करेंगे तो गृह विज्ञान में स्नातक आपका होना चाहिए। इंग्लिश ग्रेजुएशन में अंग्रेजी साहित्य हो। संस्कृत के अगर आप लोग फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो संस्कृत विषय से ग्रेजुएशन हो या शास्त्रीय आचार्य, ठीक है। वाणिज्य के लिए बीकॉम होना अनिवार्य है। अगर मैं बात करूंगा साइंस की, विज्ञान की, तो बीएससी में भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान हो। सामाजिक विज्ञान के लिए इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान एवं अर्थशास्त्र, इन चारों विषयों में से कोई दो विषय आपके पास ग्रेजुएशन में होने अनिवार्य है, ठीक है। चाहे आपके पास दोस्तों इतिहास या भूगोल हो, राजनीतिक शास्त्र हो या राजनीतिक विज्ञान हो या अर्थशास्त्र हो, दो सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। जीव विज्ञान के लिए दोस्तों जूलॉजी और, अ, बोटनी के साथ ग्रेजुएशन, इन सभी विषयों के लिए बीएड जरूरी है, ठीक है। ध्यान रखना, जितने भी मैंने आपको सब्जेक्ट बताए हैं ये TGT के लिए हैं, तो TGT के लिए दोस्तों बीएड का होना अनिवार्य है, सिवाय होम साइंस के, ठीक है, सिवाय होम साइंस के। तो होम साइंस में दोस्तों बीएड होना अनिवार्य नहीं है। और इसमें दोस्तों कुछ साथी कहते हैं कि TGT के लिए या PGT के लिए सी टेट या यूपी टेट होना अनिवार्य है क्या? दोस्तों बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों PGT के लिए विशेष मैं आप लोगों को बता देता हूं क्या होना अनिवार्य है। हिंदी सब्जेक्ट में हिंदी विषय के साथ एमए हो, साथ में ग्रेजुएशन में संस्कृत हो, या अगर किसी ने एमए हिंदी से किया हो और साथ में संस्कृत विषय में भी मास्टर डिग्री हो, तो उसके लिए ग्रेजुएशन में संस्कृत विषय की बाध्यता नहीं रहेगी। गणित की मैं बात करूंगा तो गणित में एमएससी या एमए हो, गृह विज्ञान में गृह विभाग में एमएससी हो, ठीक है। इंग्लिश की बात करेंगे, अंग्रेजी विषय में मास्टर डिग्री हो।
Sanskrit में एमए आचार्य हो, वाणिज्य में एम कॉम हो, कृषि में एमएससी हो, अर्थशास्त्र में मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। इतिहास की बात करेंगे, इतिहास, भूगोल, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, इन सभी विषयों में मास्टर डिग्री होनी अनिवार्य है। ठीक है, इसमें दोस्तों ऐसा नहीं है कि बीएड का ज़रूरी है, इसमें बीएड ज़रूरी नहीं है। ठीक है, इसमें आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, यानी कि एमए। ठीक है, जीव विज्ञान के लिए वनस्पति विज्ञान एवं जंतु विज्ञान में एमएससी हो, रसायन विज्ञान एवं भौतिक विज्ञान में दोनों विषय में एमएससी हो। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया पीजीटी पोस्ट के लिए बीएड आवश्यक नहीं है, लेकिन वो प्राथमिक में है जो टीजीटी में है। ठीक है, इसमें आयु सीमा की कोई बाध्यता नहीं है। दोस्तों जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं परीक्षा में वही विषय आपका रहेगा। यदि कोई अभ्यर्थी दो विषय से पात्रता रखता है तो उसे दोनों विषयों से अलग-अलग फॉर्म भरना होगा। एग्जाम अलग-अलग दिन होगा सभी विषयों का। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ देख लीजिए आप लोग, महिलाएं बालक या बालिका वर्ग दोनों में से किसी एक में आवेदन कर सकती हैं। ठीक है, मतलब किसी एक में आवेदन कर सकती है, पुरुष केवल बालक वर्ग में ही आवेदन कर सकता है। ठीक है, यानी कि महिलाएं जो हैं वो बालक वर्ग में भी कर सकती हैं, लेकिन बालक जो है वो बालक वर्ग में ही करेगा। भर्ती प्रक्रिया टीजीटी के लिए दो घंटे की लिखित परीक्षा रहेगी, 125 प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न चार अंक का होगा, माइनस मार्किंग नहीं रहेगी। टीजीटी के लिए लिखित परीक्षा में इंटरव्यू रहेगा, सॉरी पीजीटी के लिए, पीजीटी के लिए दोस्तों इंटरव्यू भी होगा। तो जितने भी मैंने आप सभी को पॉइंट बताए हैं, इन पॉइंट से अलग आपका कोई पॉइंट I hope नहीं होगा और सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। जो भी आपके डाउट चल रहे थे दिमाग में वो सारे के सारे कंप्लीट हो गए होंगे। ठीक है, तो इस इन्फॉर्मेशन को बाकी लोगों के साथ भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।